दरभंगा AIIMS का आ, कार्यक्रम चल रहा था, वहां पर गए हुए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये है वो भूमि पूजन शिलान्यास था उसका। अब नीतीश जी अपना भाषण देकर के आए और सामने मोदी जी बैठे थे, मोदी जी के पैर छूने लग गए। उन्होंने तुरंत उनको रोका, खड़े हुए दोनों, फिर उनको बैठाया बगल में। लेकिन नीतीश जी का ऐसा करना ये बड़ा विचित्र जान पड़ रहा है। अच्छा, ये भी मैं देख रहा हूं कि ये शायद शायद पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी एक बार हो चुका है।
कई लोगों के साथ हो रहा है।
एनडीए की मीटिंग में भी हुआ।
और अभी आर के सिन्हा, मतलब पीएम का तो आप छोड़ ही दीजिए, आर के सिन्हा जो कि बीजेपी के पूर्व राज्यसभा सांसद हैं, उनके साथ मुलाकात में नीतीश कुमार जी ने ये कर दिया।
हाँ, उनके
पैर छूने लगे।
हाँ, तो वो एक जो समस्या जो बात कही जाती है ना, और मैं उससे आर के सिन्हा भी छोड़िए कि पूर्व राज्यसभा सांसद हैं, जेडीयू में एक व्यक्ति ज्वाइन करने गया, बहुत छोटे स्तर का व्यक्ति था, वहाँ भी नीतीश कुमार जी ने ये कर दिया। तो जो समस्या कही जा रही है ना, जिसकी चर्चा होती है, शायद यह समहाउ से उस रूप में कहीं जुड़ा हुआ हो ये इमोशन कि वो निकल के चला जाता है।
ठेकेदार के पैर छूने के लिए चले गए थे, काम नहीं हो रहा, नाराज हो रहे थे स्टेज पे कि ठेकेदार काम नहीं कर रहा, तो बोले मैं आपके पैर पड़ता हूं, काम कर दो। तो नीतीश कुमार
नहीं नहीं, लेकिन वो
वो तो
ने उनका
पाँव ये दोनों अलग है।
राजनीतिक भाषा बात थी
हाँ वो
वो तो गुस्सा कर रहे थे,
उनके अंदर वो पैर छूने का एक वो
हाँ,
कि भाई ये समस्या है, ये समस्या उनके
लेकिन ये वाली समस्या वाला है जिसको लंबे समय से कहा जा, या पता नहीं
प्रधानमंत्री के भी क्यों पैर भाई, किसी
नहीं
नहीं नहीं
का भी नहीं
प्रधानमंत्री
प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री
मैंने बता दिया ना कि जब
देखिए सम्मान
ना ना वो सही कह रहा है आप।
जेडीयू में ज्वाइन करने वाले का,
भाव ज्यादा हो गया है
नहीं नहीं
हाँ,
उनके अंदर।
उनके स्टाफ में लोगों का कहना है कि कभी भी किसी के साथ, जैसा ये बता रहे हैं जेडीयू का, वो पैर छूने की तरफ झुक झुकने लगते हैं वो।
एक
अति विनम्र बन
देखिए सीरियस नोट पर कहें,
थोड़ी सी विचित्र बात है ये।
गए हैं नीतीश जी,
हाँ।
बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर सचमुच ये सोचा जाना चाहिए कि नीतीश जी अब उसके लिए कितने उपयुक्त हैं। ये कहते हुए भले मैं खराब लग रहा हूं, लेकिन मुझे लंबे समय से ये कहने में कोई संकोच नहीं है कि नीतीश जी सिर्फ कुर्सी पर बैठे हुए हैं और ये किसी भी राज्य के लिए अच्छा नहीं, बिहार जैसे राज्य के लिए तो कतई
अरे वो
अरे तबीयत
अच्छा नहीं।
अगले अगले चुनाव में भी चेहरा बनने वाले हैं,
तो अच्छा, एक सर एक चीज, उपचुनाव की बात चर्चा हम लोगों की रह गई थी। आ, बिहार में भी उपचुनाव हो रहा है। अब लालू यादव एक सीट पर प्रचार करने के लिए आ गए, ये लोगों को बड़ा विचित्र लगा। लालू जी की भी तो तबीयत ठीक नहीं रहती है। अभी तो बीजेपी ने किसी ने ये मुद्दा बनाया था कि क्या जेडीयू ने मुद्दा बनाया था, लालू लालू जी को घर में क्या
और कहीं गए भी नहीं जेडीयू ने।
दिख नहीं रहे, पंद्रह दिन से गायब है।
नजरबंद कर रखा है तेजस्वी यादव ने।
तो इसीलिए तो गए होंगे इस मुद्दे को ध्वस्त करने के लिए कि भाई मैं घर में नजरबंद नहीं हूँ, मैं हूँ प्रचार में। तो कई बार ये भी होता है जब आप मुद्दा बनाए तो उस मुद्दे को कैसे उसकी काट की जाए, इसलिए भी।
बिहार में INTRESTING है कि इस बार वो अपना पीके साहब जो है वो भी उपचुनाव लड़ रहे हैं।
लालू प्रसाद यादव के बारे में कैंपेन की जो बात सौरभ आपने कही ना कि अगर आरजेडी कांग्रेस गठबंधन इनको अगले विधानसभा चुनाव में अच्छा करना है और ला, लालू अगर कैंपेन करते हैं तो फिर वहाँ पर बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली बात होगी, क्योंकि वो नैरेटिव में बिहार के माइंडसेट के हिसाब से उनके नैरेटिव का जवाब नहीं। जैसे कल ही आप देखें कि जो उन्होंने जो, जिन शब्दों का इस्तेमाल किया, मूली की तरह उखाड़ फेंकना है, ये करना है नरेंद्र मोदी को, ये सारी चीज़ें, हाँ, तो वो जैसे बहुत आसानी के साथ किसी इलेक्शन को फॉरवर्ड वर्सेस बैकवर्ड में कन्वर्ट करना हो तो उसमें लालू प्रसाद यादव की महारत हासिल है और वहाँ पर बीजेपी के लिए एक बड़ा कंसर्न ज़रूर रहेगा।
हम्म मोदी नाम का कोई चीज होता है जी।
और वहीं नीतीश कुमार की उपयोगिता है कि उस तरह का नैरेटिव नीतीश कुमार के रहते वो क्रिएट नहीं हो सकता। और उस लिहाज से आप समझ सकते हैं कि ये दोनों ही नेता, लालू प्रसाद यादव की स्थिति तो नज़र आ रही है, नीतीश कुमार की समस्या नज़र आ रही है जिसके आधार पर अंदाज़ा लगाया जाता है, लेकिन ये दोनों नेता अगले विधानसभा चुनाव में कैसे प्लेयर होंगे और कितनी इनकी अहमियत रहेगी इनकी कैंपेन की, वो समझा जा सकता
हम्म
और कहाँ होंगे
बिल्कुल।
ये भी ध्यान रखिए।
अब वो तो रोज बोलते हैं हम नहीं जाएंगे कहीं, हम कहीं नहीं जाएंगे।
अब कहीं नहीं जाएंगे।
नीतीश जी
नहीं, उनकी तो ऐसी स्थिति है कि जेडीयू की एक मीटिंग में, अभी जो इंडिया की मीटिंग हुई थी, उसमें मीटिंग के अंदर उन्होंने कहा ललन सिंह और विजेंद्र यादव को दिखा के कि यही लोग लेके चले गए थे मुझे।
यही लोग की वजह, यही लोग हमको वहां ले गए, ये बोला।